इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, आपको फ़ोन में जब कोई मैसेज आता है तो यहाँ पर लिखकर आता है spam detected, incoming spam move to spam and blocked. तो यहाँ पर यह बोल रहा है कि जो भी मैसेज आया है, जिसने भी आपको मैसेज किया है, फ़ोन को लग रहा है कि ये एक फ्रॉड है, ये एक स्पैम है, ये कोई हैकर हो सकता है, तो इसने स्पैम एंड ब्लॉक्ड के फोल्डर में मूव कर दिया है। अब अगर आप इस मैसेज को देखना चाहते हैं तो आपको स्पैम एंड ब्लॉक्ड के सेक्शन में जाकर इस मैसेज को देखना है। तो आप कैसे देखें इस मैसेज को, चलिए मैं आपको बताता हूं। सबसे पहले आप मैसेज में चले जाएं, ठीक है, इसके बाद थ्री लाइंस में चले जाएं। आप यहां देख पाएंगे स्पैम एंड ब्लॉक्ड, क्लिक कर लें इस पर, तो यहां पर आपको सारे वो मैसेजेस मिल जाएंगे जो भी आपके फ़ोन को लगता है कि ये कोई हैकर ने भेजे हैं या फिर कोई स्पैम है या फिर कुछ स्कैम है, वो सारे मैसेजेस हैं, ठीक है। तो ये मैसेज को आपको इग्नोर करना है, सब बेकार के मैसेज ज़्यादातर होते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आई हो तो Techsore को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें।